Bihar में राजनीतिक उठापटक के बीच में जिस तरह से महागठबंधन के भीतर पूरी तरह से मचा हुआ है हंगामा, वहीं दूसरी तरफ जनता दल यूनाइटेड के भीतर भी जिस तरह की बातें सामने आई हैं उसको लेकर के Bihar की राजनीति गरमाई हुई है। और जैसा कि हमने खबरों में पहले भी आपको बताया था कि किस तरह से हर कोई, चाहे वो महागठबंधन के साथी दल हों या फिर एनडीए के, या इन दोनों से अलग रहने वाले दल भी अभी जो जे कुछ जो कुछ भी चल रहा है जदयू के भीतर उस पर अपनी नज़र बनाए हुए हैं। और इसी दौरान उपेंद्र कुशवाहा और नीतीश कुमार के बीच जो कुछ भी चल रहा है उस पर सबकी निगाहें बनी हुई है। उपेंद्र कुशवाहा ने जहां एक तरफ पार्टी के भीतर अपने हक हिस्से की मांग करके नीतीश कुमार सहित पूरी पार्टी को हिला के रख दिया है, वहीं कहा यह जा रहा है कि उपेंद्र कुशवाहा के इस बयान के बाद और इस डिमांड के बाद पार्टी के भीतर भी अब कई लोगों मुखर होने लगे हैं। यहाँ तक कहा जा रहा है कि उपेंद्र कुशवाहा का ज़बरदस्त सपोर्ट हो रहा है और दूसरी तरफ उपेंद्र कुशवाहा के विरोध में भी काफ़ी लोग खड़े हो गए हैं। उपेंद्र कुशवाहा लगातार Bihar का दौरा कर रहे थे और पार्टी और संगठन को मजबूत करने की बात कर रहे थे, लेकिन इसी बीच में एक बात और सामने आई और उपेंद्र कुशवाहा बक्सर से होकर के पटना के लिए निकले थे, लेकिन इसी बीच में जगदीशपुर में उन पर हमला हो गया। हालांकि उसकी रिपोर्ट भी आ गई है और रिपोर्ट में बहुत सारी चीज़ों का खुलासा हुआ है, लेकिन इन सब पर राजनीतिक दलों के बयान भी आने लगे हैं। और उपेंद्र कुशवाहा पर हुए इस हमले को लेकर के जहां एक तरफ जनता दल यूनाइटेड के नेता चुप्पी साधे हुए हैं और स्पष्ट कह रहे हैं कि ये पूरी तरह से जो पुलिस रिपोर्ट है उसके हिसाब से उपेंद्र कुशवाहा की सोची समझी रणनीति और साजिश के तहत हो रहा है नीतीश कुमार को बदनाम करने के लिए। वहीं आपको बता दें कि इस प्रकरण में कई बार जब तेजस्वी यादव से पूछा गया तो उन्होंने अन्य मामलों पर अपनी चुप्पी साध ली, लेकिन जब से उपेंद्र कुशवाहा पर हमला हुआ है तब से उन्होंने अपनी बात रखी है और कहा है कि अगर ऐसा हुआ है तो बहुत गलत हुआ है। उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान अपनी बातें रखी। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि तेजस्वी यादव भी कल उसी क्षेत्र में अपने दौरा पर थे और उसके बाद जब वहां से निकल रहे थे तो उपेंद्र कुशवाहा वाले मामले पर उनसे पूछा गया। उन्होंने कहा कि मुझे इस बात की जानकारी अभी तक नहीं है, मैं जानकारी लूंगा, लेकिन अगर ऐसा हुआ है तो निश्चित रूप से गलत हुआ है, इसकी पूरी जांच होनी चाहिए। मेरा उपेंद्र कुशवाहा जी को फुल सपोर्ट है, जो भी उचित होगा वो कार्रवाई भी होगी और जांच भी की जाएगी। इन सारे मामलों को लेकर के हमने आपको कल भी दिखाया था कि किस तरह से Bihar की राजनीति बदल रही है और किस तरह से एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। कल के मामले में जहां एक तरफ उपेंद्र कुशवाहा का कहना है कि उन पर रोड़े पत्थर से हमला हुआ है, वहीं बाकी के लोग जो वहां प्रत्यक्षदर्शी हैं उनके हवाले से पुलिस का भी रिपोर्ट आ गया है तथा इसके साथ साथ जो लोग घायल हुए हैं उन दोनों में से एक से हमारी बातचीत हुई, उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, हम सीधा विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। हाँ, हमने टमाटर और कहा जा रहा है कि मिर्ची वगैरह फेंकने का काम किया था और इससे अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। इसी बीच में आपको बता दें कि तेजस्वी यादव के इस बयान को अलग अलग नज़रिए से देखा जा रहा है और कहा यह जा रहा है कि बदले हुए राजनीतिक माहौल में तेजस्वी यादव का ये बयान काफ़ी मायने रखता है। देखना दिलचस्प होगा कि ये मामला अब आगे कहाँ तक जाता है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, अगली खबर में जल्दी ही मुलाकात होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।